Asim Riaz चौधरी, कमाल गेम खेल रहे हो तुम। हाँ, तुम्हें तो ऐसे ही लग रहा होगा ना कि कमाल गेम खेल रहे हो तुम, इतना गिर जाओगे मुझे उम्मीद नहीं थी बॉस। क्या बोला तुमने आज मेरी परी को कि आया था ना कोई तेरा नल्ला, मुंह पे हाथ रख के। हाँ, किसकी बात कर रहे हो तुम? तुम उस इंसान की बात कर रहे हो जो तुम्हारे लिए तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी लेके आया था, तुम्हारे लिए वो मैसेज लेके आया था जो शायद तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी थी। उसकी बात कर रहे हो, वो छोड़ो, नल्ले की बात करोगे ना तुम। आया था ना कोई तेरा नल्ला। ये Parag Tyagi ओपन मैसेज दे रहा है Asim Riaz चौधरी तुम्हें और तुम्हारे सारे फैंस को। अगर Parag Tyagi को थोड़ी देर के लिए भी, पांच मिनट के लिए भी अगर मुझे मौका मिला ना बिग बॉस के घर में जाने का, तो मैं बता दूंगा कि असली नल्ला कौन है। मुझे मालूम है बहुत मुश्किल है वो, लेकिन बिग बॉस जिंदगी भर तो चलने वाला नहीं है बॉस, जिंदगी भर तो नहीं चलेगा। तीन हफ्ते की बात है, सिर्फ तीन हफ्ते। Parag Tyagi प्रॉमिस कर रहा है, बिग बॉस खत्म होने के बाद बिग बॉस के सेट पे मिलूंगा और बताऊंगा कि असली नल्ला कौन है। अगर नहीं बताया ना तो मेरे मुंह पे थूक देना, मुंह पे। अरे मुंह पे हाथ रख के बोलता है आया था ना कोई तेरा नल्ला। बेटा मैं गारंटी से बोलता हूं, ये बात तू मेरी बीवी के मुंह पे बोल के दिखाता ना, मेरा तो छोड़ वही तुझे फाड़ देती। Asim Riaz चौधरी, कमाल गेम खेल रहे हो तुम। हाँ, तुम्हें तो ऐसे ही लग रहा होगा ना कि कमाल गेम खेल रहे हो तुम, इतना गिर जाओगे मुझे उम्मीद नहीं थी बॉस। क्या बोला तुमने आज मेरी परी को कि आया था ना कोई तेरा नल्ला, मुंह पे हाथ रख के। हाँ, किसकी बात कर रहे हो तुम? तुम उस इंसान की बात कर रहे हो जो तुम्हारे लिए तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी लेके आया था, तुम्हारे लिए वो मैसेज लेके आया था जो शायद तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी थी। उसकी बात कर रहे हो, वो छोड़ो, नल्ले की बात करोगे ना तुम। आया था ना कोई तेरा नल्ला। ये Parag Tyagi ओपन मैसेज दे रहा है Asim Riaz चौधरी तुम्हें और तुम्हारे सारे फैंस को। अगर Parag Tyagi को थोड़ी देर के लिए भी, पांच मिनट के लिए भी अगर मुझे मौका मिला ना बिग बॉस के घर। Asim Riaz चौधरी, कमाल गेम खेल रहे हो तुम। हाँ, तुम्हें तो ऐसे ही लग रहा होगा ना कि कमाल गेम खेल रहे हो तुम, इतना गिर जाओगे, मुझे उम्मीद नहीं थी बॉस। क्या बोला तुमने आज मेरी परी को कि आया था ना कोई तेरा नल्ला, मुंह पे हाथ रख के। हाँ, किसकी बात कर रहे हो तुम? तुम उस इंसान की बात कर रहे हो जो तुम्हारे लिए तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी लेके आया था, तुम्हारे लिए वो मैसेज लेके आया था जो शायद तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी थी। उसकी बात कर रहे हो, वो छोड़ो, नल्ले की बात करोगे ना तुम। आया था ना कोई तेरा नल्ला। ये Parag Tyagi ओपन मैसेज दे रहा है Asim Riaz चौधरी तुम्हें और तुम्हारे सारे फैंस को। अगर Parag Tyagi को थोड़ी देर के लिए भी, पांच मिनट के लिए भी अगर मुझे मौका मिला ना बिग बॉस के घर में जाने का, तो मैं बता दूंगा कि असली नल्ला कौन है। मुझे मालूम है बहुत मुश्किल है वो, लेकिन बिग बॉस जिंदगी भर तो चलने वाला नहीं है बॉस, जिंदगी भर तो नहीं चलेगा। तीन हफ्ते की बात है, सिर्फ तीन हफ्ते। Parag Tyagi प्रॉमिस कर रहा है, बिग बॉस खत्म होने के बाद बिग बॉस के सेट पे मिलूंगा और बताऊंगा कि असली नल्ला कौन है। अगर नहीं बताया ना तो मेरे मुंह पे थूक देना, मुंह पे। अरे मुंह पे हाथ रख के बोलता है आया था ना कोई तेरा नल्ला। बेटा मैं गारंटी से बोलता हूं, ये बात तू मेरी बीवी के मुंह पे बोल के दिखाता ना, मेरा तो छोड़ वही तुझे फाड़ देती। Asim Riaz चौधरी, कमाल गेम खेल रहे हो तुम। हाँ, तुम्हें तो ऐसे ही लग रहा होगा ना कि कमाल गेम खेल रहे हो तुम, इतना गिर जाओगे, मुझे उम्मीद नहीं थी बॉस। क्या बोला तुमने आज मेरी परी को कि आया था ना कोई तेरा नल्ला, मुंह पे हाथ रख के। हाँ, किसकी बात कर रहे हो तुम? तुम उस इंसान की बात कर रहे हो जो तुम्हारे लिए तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी लेके आया था, तुम्हारे लिए वो मैसेज लेके आया था जो शायद तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी थी। उसकी बात कर रहे हो, वो छोड़ो, नल्ले की बात करोगे ना तुम। आया था ना कोई तेरा नल्ला। ये Parag Tyagi ओपन मैसेज दे रहा है Asim Riaz चौधरी तुम्हें और तुम्हारे सारे फैंस को। अगर Parag Tyagi को थोड़ी देर के लिए भी, पांच मिनट के लिए भी अगर मुझे मौका मिला ना बिग बॉस के घर।
ओके, अ, अभी रिसेंटली, अ, मतलब जहाँ शेफाली ने शहनाज को बोला था, शहनाज जहाँ बोलती थी कि मैं पंजाब की कैटरीना कैफ हूँ, वहीं शेफाली ने उन्हें कहा था कि नहीं आप पंजाब की राखी सावंत हैं। जो, जो उनका कहना था उस पर राखी सावंत ने काफ़ी मुद्दा उठा दिया था। कुछ कहना चाहेंगे आप?
नहीं, मैं एक्चुअली उसमें कुछ बोलना नहीं चाहूँगा, बट मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा डेरोगेटरी वे में नहीं था। उनका सिर्फ कंपेयर करने का रीज़न ये था कि राखी भी थोड़ा सा उनकी उनकी नेचर में है कि वो किसी भी चीज़ को जब बातें करती हैं तो बहुत ज़्यादा फिर बातें करने लगती हैं और किसी भी इशू को, छोटे इशू को बड़ा बना देती हैं। वो it's a nature, ऐसा नहीं है कि वो बहुत गलत है या उनका सही है उस चीज़ में। तो सिर्फ उस वे में किया था क्योंकि राखी शेफाली को अच्छी तरह जानती है, दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं। डेरोगेटरी वे में नहीं था। अगर कोई मुझे बोलता मैं तो बहुत खुश हो जाता, क्योंकि यार राखी एक ऐसी लड़की है जिस लड़की ने इस इंडस्ट्री की ना होते हुए भी कहाँ से वो उसने अब उनका सफ़र शुरू हुआ, जर्नी कहाँ से शुरू होती है और वो आज किस मकाम पर है, कितने लोग उनको जानते हैं, कितने लोग उनके फ़ैन हैं। तो उन्होंने जो अचीव किया है वो मेरे ख्याल से जितने हमारे यहाँ पर कंटेस्टेंट्स हैं उनमें बहुत सारे लोगों ने तो एक परसेंट भी अचीव नहीं किया है। तो मैं तो ये मैं तो ये सोचता हूँ कि अगर बोलते तो मैं मैं होता, अगर मुझे कोई ऐसा कुछ बोलता मैं तो जाके thank you बोलता, at least you compared me with Rakhi. तो सिर्फ मैं उतना कोई डेरोगेटरी वे में नहीं था, I am very sure.
but ये शहनाज ने भी बहुत खुशी खुशी वो चीज़ एक्सेप्ट की थी, बट राखी सावंत ने काफ़ी ये मुद्दा को उठा दिया।
नहीं, खुशी खुशी तो नहीं की थी उसने, थोड़ा सा उन्होंने भी ड्रामा किया था।
थोड़ा था बट उन्होंने कुछ इतना
पर राखी का हो जाता है यार समटाइम्स। राखी भी बहुत टाइम से न्यूज़ में नहीं है। <laughs> उन्होंने शादी भी कर लिया, उनको शादी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान करे आपकी शादीशुदा ज़िंदगी बहुत ही अच्छी रहे। तो बस मैं तो इतना ही बोलना चाहूँगा उस बारे में।
ओके, शहनाज की बात की जाए, जब से हिमांशी आई है, शहनाज का जो बिहेवियर है वो एकदम ही ड्रास्टिकल चेंज दिखने मिल रहा है और ऑडियंस भी काफ़ी कंफ्यूज हो गए हैं कि जो हमने पहले शहनाज देखा था वो वैसी हैं कि जो अभी शहनाज है वैसी हैं, क्योंकि काफ़ी वीडियोस भी उनके वायरल हुए थे जो हिमांशी और शहनाज के बीच में जो झगड़ा हुआ था।
हाँ। <laughs> देखिए, जब हम एपिसोड्स देख रहे थे कुछ, तो शहनाज सॉरी हमारी फेवरेट कंटेस्टेंट में थी, स्पेशली परी की, और मुझे लगता था कि, कि नहीं, कहीं ना कहीं ये लड़की आ, कुछ तो छुपा रही है, मतलब जो मुखौटा पहना हुआ है मुखौटा है उनके अंदर, वो ऐसी है नहीं एक्चुअल लाइफ में। और, और वो हफ्ते दर हफ्ते उसी चीज़ को करती हुई आ रही थी, तो कहीं ना कहीं हमें भी डाउट होने लगा था कि शायद ऐसी है या क्या है, I don't know. और भाऊ ने बहुत अच्छा नाम दिया था, एड़ा बन के पेड़ा खाने वाला, वो परफेक्ट नाम दिया था उन्होंने। और बिग बॉस भी लेकिन कम नहीं है, उन्होंने देखी एंट्री करा दी हिमांशी की, और हिमांशी के आते ही आ, उनका चेहरा चेंज हो गया, उनका मुखौटा कहीं ना कहीं निकला लोगों के सामने। और वो अभी भी फ्रॉम the day one जितना डरी हुई थी, आज भी कहीं ना कहीं उतनी डरी हुई हैं कि जो उन्होंने नेशनल टीवी पे इतने लोगों का प्यार कमाया था झूठा नकाब पहन के, कि वो नकाब उतरेगा तो क्या होगा। तो अभी तक वो डर रही हैं और आप देखेंगे हमेशा वो कोशिश करती हैं हिमांशी को बचाने की या कहीं ना कहीं उनका सपोर्ट करने की। मुझे लगता है कि वो उनको ये है कि यार मैं हिमांशी को ऐसे करूँगी तो शायद हिमांशी मुझे माफ़ कर देगी। तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि कौन सही था कौन गलत था, बट जिस हिसाब से हमने वीडियोस देखे हैं, जिस हिसाब से मैंने भी सब रिसर्च किया है, आप सब लोगों ने रिसर्च किया है, मुझे तो ऐसा लगता है कि शहनाज की उसमें बहुत बड़ी गलती थी और हिमांशी बहुत हेडस्ट्रॉन्ग लड़की लगती है मुझे, और वो वो भी एक्चुअली बहुत ही अच्छा गेम खेल रही हैं। अभी मैं इतना जानता हूँ कि हिमांशी और शेफाली बहुत अच्छे दोस्त बन चुके हैं और हाँ नहीं, और वैसे भी आप देखते हैं उनका एक कनेक्शन अलग बन चुका है।
Exactly. कहीं पार्टी की है, सबने मिलके।
They are like one of the best friends और वो मुझे लगता है घर के बाद भी रहने वाला है।
हाँ।
और हिमांशी को अभी कल शेफाली ने भी समझाया था हिमांशी को कि अभी थोड़ा सा गियर चेंज करो, जब एडवाइस दी थी, मैं भी यही एडवाइस देता हूँ क्योंकि वो कहीं ना कहीं अभी तक अच्छा गेम खेला है उन्होंने, क्योंकि उनको पता है कि अगर मैंने सना वाला जो सारा का सारा इशू है ना अभी निकाल दिया तो उनके पास कुछ चीज़ बचेगी नहीं खेलने के लिए, तो वो उसको सेव करके चल रही हैं और वो बहुत बड़ा इशू है। और लेकिन प्लीज़ इतना देर भी मत कर देना कि कहीं ना कहीं ज़्यादा देर ना हो जाए। तो पता चला कि आए तो मैं तो ये चाहता हूँ कि आप आगे तक जाएं, क्योंकि आप शेफाली की बहुत अच्छी दोस्त बन चुकी हैं और मुझे आप पर्सनली बहुत अच्छी लगती है और आपका कैरेक्टर बहुत स्ट्रांग है। और बस इसको थोड़ा सा अगर आपको करना है सॉर्ट तो कर लीजिए, लेकिन ज़्यादा देर मत कीजिएगा इसको। और हो सकता है यार हर इंसान से गलती होती है, मैं तो ये बोलूँगा सना ने गलती कर दी, आप लोग एक बार बैठ जाओ आपस में साथ में। सलमान सर ने लास्ट टू लास्ट वीक भी बोला था यार आप दोनों बैठ के कि दो लोगों को बिठा लो, सॉर्ट कर लो उस मैटर को। तो आई थिंक आपको कर लेना चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम मत लेना प्लीज़।